कौन बनेगा करूरपती टीवी शो पूरी दुनिया में लोग प्रिय है और इसके जरीए कई गरीबूने भी अपनी किसमत बदली है ये पॉपलर शो है लेकिन कि आपको पता है कि भारत की खिलाफ नई-नई साजिश्यों में जुटा पाकस्तान अब इसे शो को अपना हथियार बना कर भारती सुरक्षा देन्सियों से जुड़े लोगों को निशाना बना रहा है इस बात का खुलासा रक्षा मंत्राले ने किया है आर्टिकल 370 हटाने पर हर अंतराश्टी मंच पर भारत के हाथों मुखाने के बाद पड़ोसी पाकिस्तान हमारी देश की खिलाफ हर दिन नई साजिश और हतकंडे को अपनाने में जुटा हुआ है रक्षा मंत्राले के मुताबिक पाकिस्तान आधारित सोचल मेडिया हैंडल के जरिए अमिताब बच्चन के नाम पर कौन बनेगा करोड़ पती टीम के रूप में खुद को प्रचारित कर भारत में गलस सूचनाओ का प्रचार कर रही है तो वहीं इस मामले में रक्षा मंत्राले ने एक दिशा निर्देश जारी किया है जिसमें बताया गया है कि पाकिस्तान का साइबर सेल टीवी शोग कौन मनेगा करोड़ पती की लोग प्रेता का लाब उठाते हुए व्यक्तियों को वार्चप ग्रूप में शामिल कर रहे ह और नकली के बिसी संदीश भीच कर लोगों को फसा रहे हैं तो वहीं रक्षा मंत्राले के दिशा निर्देशों में दो पाकिस्तान आधारित नंबरों का खुलासा किया है जो वाट्सप ग्रूपों के एड्मिन थे जिनके माध्यम सेवे भारत से लोगों को फसाने की कोश कर रहे थी मंत्राले ने लोगों को इन समुहों से बाहर निकलने की सलाह दी है कि अगर वो पहले से ही ऐसे ग्रूप में शामिल हो गए है और यदि वे नहीं हुए है तो उन्हें इन नंबरों को ब्लॉक करना था साइबर सेल ने लोगों को अपनी वाट्सप सेटिंग्स को इस तरह से कॉन्फिगर करने की सलाह दी है कि केवल एक व्यक्ति जिसके संपर्क विवरेंस आपके फोन में सहीजे गए है वो आपको निमंत्रण के बिना जोड सकता है साइबर सर ने सोशल मेडिया पर सेवारत और सेवनिवरत अधिकारियों सहीतर सैन अधिकारियों की दूसों से अधिक नकली हैंडल पाए थे जिसके जरिए कश्मीर मुद्दे पर पाकिस्तानी ट्विट और संदेश फैला रहे थी इस तरह से आपको बता दे कि आपको सजग रहने की जरूरत है और अगर आपके पास KBC की तरफ सी कोई मैसेज आए तो सबसे पहले तो आप साफधान हो जाईए और जब तक इस पात की पूरी तरह से पुष्टी नहों तब तक आप इस बात को बिलकुल भी ना माले SPN 9 Newsroom 3 Sridhik Report